Hello everyone, welcome back to my channel vinu's kitchen. आज हम बनाएँगे मसाला बैंगन। मसाला बैंगन बनाने के लिए प्याज, हरी मिर्च, टमाटर को छोटा छोटा कट कर लें, हरा धनिया ले लें, साथ में पाँच से छः कली लहसुन की ले लें। अब हमें बैंगन लेने हैं, काफ़ी छोटे छोटे लेने हैं ताकि मसाले में जल्दी से पक जाए। इसके साथ ही हमें देसी बैंगन लेने हैं जिसमें इस टाइप के कांटे होते हैं, आप बैंगन को पहचान सकते हो। इसमें हमें क्रॉस के निशान में कट करना है सभी बैंगन्स में। इसके अंदर पानी डाल देंगे ताकि ये काले ना पड़े। अब हम दो चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गरम हो जाए तब इसके अंदर एक चम्मच जीरा साबुत डालेंगे। जब वो जब वो थोड़ा ब्राउनिश कलर में हो जाए तब हम प्याज डालेंगे। प्याज अच्छे से लेके इसको अच्छे से दो मिनट के लिए सोते करेंगे। उसके बाद हम हरी मिर्च टमाटर हरी मिर्च डालेंगे और हरी मिर्च को भी अच्छे से पकाएँगे। प्याज कुछ इस तरह के पक जाए तब हमें हरी मिर्च डालनी है। हरी मिर्च दो से तीन हरी मिर्च काफ़ी होती है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। साथ ही एक बड़ा प्याज काफ़ी होता है। मैंने 300 ग्राम बैंगन लिया है, उसके हिसाब से मुझे इनफ लगा तो मैंने इतने ही प्याज और हमने जो लहसुन लिया था उसको हम अच्छे से छोटा छोटा कूट लेंगे और उसके बाद में इसके अंदर डाल के अच्छे से पका लेंगे। मसाले में नहीं पकाएँगे, पहले डाल के पकाएँगे। इससे क्या होता है, टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसके अंदर जो हमने टमाटर काटा है, मैंने एक बड़ा टमाटर काटा है जो छोटे छोटे पीसेस में, इसको भी पका लेंगे अच्छे से। टमाटर को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, लगभग दो या तीन मिनट आप तब तक पकाएं तब तक ये अच्छे से गल ना जाए। इसके बाद इसके अंदर दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी से भी कम चम्मच हल्दी, एक आधी चम्मच धनिया, आधी चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, हमारे घर में नमक कम खाते हैं और थोड़ा मसाला भी कम खाते हैं, इसीलिए मैंने थोड़ा कम ही मसाला लिया है। इसके, इस खाने के अंदर किसी भी टाइप का कोई भी गरम मसाला यूज़ नहीं किया गया है। ये एक नॉर्मल सब्ज़ी है जो आप बना सकते हो, खा सकते हो और किसी को भी खिला सकते हो। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो हमारी लाल मिर्च पाउडर है वो जले ना। जब मसाला अच्छे से पक जाए तब इसके अंदर पानी में से बैंगन को निकाल के इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बैंगन का बैंगन को में पानी डालने से पहले आपको अच्छे से मसाले के अंदर बैंगन को कोट कर लेना है। उसके बाद लगभग एक गिलास पानी डालना है और इसको ढक के धीमी आंच पे पकाना है। इसमें लगभग 10 से 15 मिनट लगेंगे पकने में, क्योंकि हमने छोटे बैंगन लिए हैं, इसीलिए पकने में थोड़ा कम टाइम लगेगा। आप ज़्यादा को, कोशिश यही कीजिए कि आप छोटे बैंगन लें, बड़े बैंगन ना लें। साथ में इसकी जो आगे की डंठल होता है उसको मत हटाओ। हरा धनिया डालो, लीजिए। ये तैयार है आपका भरवा बैंगन। Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.